Good morning all students, tenth class Hindi medium students, most welcome in this video. बेटा लास्ट वीडियो में बात कर रहे थे कार्य। कार्य किसे कहते हैं, कार्य की परिभाषा, कार्य का सूत्र और मात्रक, इसके बारे में हम बात कर रहे थे। तो मैंने आपको बताया कि कार्य वैज्ञानिक दृष्टिकोण से कार्य होता क्या है, तो वो आपने यहां तक कंप्लीट पढ़ लिया था। अब मैं थोड़ा सा इसी के अंदर कार्य की आपने परिभाषा पढ़ी कि किसी वस्तु पर बल लगाया जाए और बल की दिशा में विस्थापन हो तो वो कार्य है। ठीक है, तो कार्य को हमने कहा कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन में डब्ल्यू बराबर एफ इंटू एस। ठीक है, कार्य का हमने मात्रक निकाला कि कार्य का मात्रक होता है जूल, कार्य का मात्रक होता है जूल, और कार्य का छोटा मात्रक होता है अर्ग। फिर हमने यह भी ज्ञात किया कि जूल और अर्ग में संबंध क्या है, तो संबंध आपका निकला था कि एक जूल, एक जूल बराबर दस की घात सात अर्ग, एक जूल बराबर दस की घात सात अर्ग होता है, यह मैं आपको बता चुका था। तो ये जूल कार्य का मात्रक है और अर्ग भी कार्य का मात्रक है। ठीक है, देन नेक्स्ट मैं अब आपको एक सवाल के बारे में बात करता हूं, एक आंकिक प्रश्न करवाता हूं आपको, इसी से ध्यान दें। देखिए बेटा, आंकिक प्रश्न, आंकिक प्रश्न, और आंकिक प्रश्न में ये दे रहा हूं कि मान लीजिए हम एक क्वेश्चन, सफर में एक पंद्रह केजी का थैला, हम सफर में जा रहे हैं और एक थैला जिसका वजन है कितना, पंद्रह किलो। इस पंद्रह किलो के थैले को, थैले को एक पॉइंट पांच मीटर उठाकर, एक पॉइंट पांच मीटर उठाकर पीठ पे रखते हैं, एक पॉइंट पांच मीटर उठाकर पीठ पे रखते हैं। कहां से रखा? पृथ्वी पे से उठाकर पीठ पे रखते हैं। तो थैले पर किया गया कार्य क्या होगा? तो सफर में हम हैं, पंद्रह किलो का थैला है, एक पॉइंट पांच मीटर उठाकर पीठ पर रखते हैं तो थैले पर किया गया कार्य ज्ञात करो। थैले पर किया गया कार्य ज्ञात करो। ठीक है, तो सब इसके लिए हम सॉल्यूशन यानी हल। तो हमें क्या क्या दिया हुआ है सवाल में, पहले उसको देखें। हमें दिया है पंद्रह केजी। पंद्रह केजी क्या होता है? वजन होता है। वजन मीन्स द्रव्यमान। तो एम बराबर पंद्रह केजी। और क्या दिया मैं? डेढ़ मीटर उठाया है, तो मतलब ऊंचाई, तो एच बराबर एक पॉइंट पांच मीटर। ठीक है, अब पृथ्वी से उठाया है तो पृथ्वी से उठाने पर गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध काम करना पड़ेगा, तो यहां पे अपने आप ही क्या जाता है? जी, यानी गुरुत्वीय बल। और गुरुत्वीय बल का मान तो होता है 9.8 मीटर बटे सेकंड स्क्वायर, लेकिन यहां पर हम जी की वैल्यू कितनी लेंगे? 10। गणना करने के लिए जी की वैल्यू 10 लेते हैं मीटर बटे सेकंड स्क्वायर। ठीक है, ये गुरुत्वीय त्वरण है जी की वैल्यू। अब हम सूत्र लगा देते हैं, हमें ज्ञात करना है कार्य। तो कार्य बराबर जानते हैं हम बल गुणा विस्थापन। ठीक है, तो W बराबर F और S। लेकिन यहां पर F है क्या? यहां पर F जो बल है वो द्रव्यमान, बल क्या है यहां पर? द्रव्यमान गुणा त्वरण है, गुरुत्वीय त्वरण। तो यहां F बराबर, यहां F बराबर हम लेंगे mg, W बराबर एफ एस, लेकिन F बराबर क्या हो गया? mg। तो W बराबर मैं सूत्र बनाऊंगा दोबारा, F की जगह क्या लूंगा? mg dot S। तो M की वैल्यू क्या है हमारे पास, कितनी है? पंद्रह केजी मल्टीप्लाई जी, जी की वैल्यू है दस, गुरुत्वीय त्वरण गुणा विस्थापन कितना हुआ? डेढ़ मीटर, एक पॉइंट पांच मीटर विस्थापन है। तो करेंगे कितना आएगा, देखिए पंद्रह मल्टीप्लाई दस कितना हुआ? One fifty multiply one point five, क्या आएगा देखो, W equal to गुणा आप इसको करोगे कितना आएगा, एक सौ पचास गुणा एक पॉइंट पांच आप करोगे लगभग आएगा दो सौ, लगभग नहीं कंप्लीट दो सौ पच्चीस आएगा। दो सौ पच्चीस और कार्य का मात्रक क्या होता है? जूल होता है। ठीक है, तो हम यहां पर क्या कहेंगे कि कार्य का मात्रक तो जूल लगा दिया, तो उस थैले पर किया गया कार्य 225 जूल होगा। तो यहां हम लिखेंगे थैले पर किया गया कार्य 225 जूल।
225 जूल होगा। ठीक है, तो इस तरह मैं आपको एक और सवाल देता हूं, ये आप देख लें एक बार पहले। हम सफर में जा रहे हैं, 15 किलो का थैला उठाया, कितना उठाया? 1.5 मीटर उठाया और उसको पीठ पर रखा। पीठ पर रखा है तो उसको पृथ्वी से उठाया, पृथ्वी से उठाया तो उसके गुरुत्व बल के विरुद्ध हमें काम करना पड़ा, गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध काम करना पड़ा, तो यहां पर गुरुत्वीय बल लगा। तो कितना उठाया? 1.5 मीटर, तो ये तो हो गया द्रव्यमान, ये हो गया ऊंचाई, ये क्या है इसकी ऊंचाई, ऊंचाई को एस से व्यक्त करेंगे, और उठाया तो जी का मान आपने ये लिख रखा है यहां पर, और आपके फॉर्मूले के अंदर आपने सेट कर दिया तो आपका आंसर आता है कि थैले पर किया गया कार्य 225 जूल हुआ। ठीक है, तो सॉल्यूशन आप तरीके से करें, पहले आप क्वेश्चन को पढ़ें, क्वेश्चन में कौन-कौन सी संख्या दी हुई उनको बाहर निकालें, ऐसे आपको सॉल्यूशन लिखना पड़ेगा, हल लिखना पड़ेगा। संख्या आपको एम का मान दे रखा है, एम का मतलब क्या है यहां पर? द्रव्यमान। ठीक है, द्रव्यमान कितना है? 15 किलो। एच क्या है? ऊंचाई 1.5 मीटर। तो इस तरह इन संख्याओं को आपने जमाया तो डब्ल्यू का मान आ गया कितना? 225 जूल। क्लियर? Then next देखिए, अगला एक और आपको क्वेश्चन देता हूं, इसी तरह का सवाल है। ये कोई क्षैतिज समतल पृष्ठ है, इस पर यह वस्तु रखी हुई है, ठीक है, इस वस्तु पर बल लगा रहे हैं कितना? 5 न्यूटन। वस्तु पर कितना बल लग रहा है? 5 न्यूटन। और वस्तु का विस्थापन 20 मीटर। वस्तु यहां पर आ गई। डिस्प्लेसमेंट कितना? पांच, बीस मीटर, और न्यूटन कितना? 5 न्यूटन बल लगा। लेकिन यहां से जो वस्तु है, ये वस्तु बल के साथ, बल के साथ, ये बल की दिशा और बल की दिशा के साथ मान लीजिए थीटा कोण बनाती है, इस तरह देखो, ये विस्थापन और ये बल की दिशा एफ और ये एस और ये थीटा कोण, थीटा कितना? 30 डिग्री कोण बनाया। ठीक है, ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो इस वस्तु के द्वारा किया गया कार्य कितना होगा?
तो एक क्वेश्चन आप कैसे लिखेंगे कि किसी वस्तु पर पाँच न्यूटन बल लगाया और वो क्षैतिज सतह से, क्षैतिज सतह से बल के द्वारा 30 डिग्री कोण बनाते हुए 20 मीटर दूरी तक विस्थापित होती है, तो वस्तु पर किया गया कार्य कितना होगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए अब आपको संख्या बता दी गई, सॉल्यूशन कैसे होगा। हल मतलब सॉल्यूशन, आपको बल का मान दे रखा है, बल F बराबर पाँच न्यूटन, N का मतलब क्या है? न्यूटन, विस्थापन S बराबर 20 मीटर और क्षैतिज तल से थीटा कोण बनाया है, क्षैतिज तल से 30 डिग्री कोण का मान है। तो F, F नहीं, कॉस थीटा की जगह कॉस 30 डिग्री, कॉस 30 डिग्री की वैल्यू होती है अंडर रूट तीन अपॉइंट दो, ठीक है, या मैं इसकी वैल्यू आपको डायरेक्ट लिख देता हूँ। इसका जो वैल्यू आप निकालोगे ये आएगा जीरो पॉइंट आठ छः छः, ये आपका वैल्यू आएगा। कॉस 30 डिग्री का वैल्यू आपका आएगा जीरो पॉइंट आठ छः छः। अब आपके पास यदि पूरी कैलकुलेशन के लिए आपके पास मान है तो आप फॉर्मूला लगा दें सूत्र से, तो एफ सॉरी डब्ल्यू किया गया कार्य सूत्र से वस्तु द्वारा किया गया कार्य W बराबर F S cos theta, F कितना है पाँच न्यूटन गुणा बीस मीटर गुणा कॉस थीटा की जगह है कॉस तीस डिग्री, ठीक है, बाकी वैल्यू उधर लिख रहा हूँ। तो W बराबर पाँच न्यूटन गुणा बीस मीटर गुणा इसकी जो वैल्यू है कॉस तीस की अंडर रूट तीन बटे दो या ज़ीरो पॉइंट आठ छ छ। डब्ल्यू इक्वल टू कितना हुआ बीस पंजे सौ multiply zero point eight six six. W equal to कितना आएगा? इसको मल्टीप्लाई किया हंड्रेड से, hundred multiply zero point eight six six. तो यदि इस वस्तु पर पांच न्यूटन फोर्स लगाया और उस फोर्स के कारण 20 मीटर उसमें डिस्प्लेसमेंट होता है, तो उस ऑब्जेक्ट के द्वारा जो वस्तु के द्वारा किया गया कार्य है W equal to पांच multiply twenty multiply zero point eight six six, then इसको कंप्लीट कीजिएगा तो 100 को आप zero point eight, zero point eight six six से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां देखो पॉइंट के बाद तीन डिजिट है, तो यदि आप पॉइंट हटाओगे तो नीचे एक हजार हो जाएगा, या आप टेन हंड्रेड से डायरेक्ट इसको गुणा करेंगे आप तो इसकी वैल्यू हो जाएगी, यहां से पॉइंट आप दो आगे खिसका दीजिएगा तो हो जाएगा one two eight point six six, और कार्य का मात्रक क्या होता है जूल, तो W बराबर eight point six six joule, ये आंसर आएगा। ठीक है, तो देखो जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया कि एक वस्तु जो एक समतल पृष्ठ पर है, पांच न्यूटन इसमें फोर्स लगाया, बल लगाया और 20 मीटर इसमें विस्थापन होता है, लेकिन क्षैतिज सतह से 30 डिग्री का कोण बना रही है, तो यहां पर ये आधार और कर्ण के साथ जो कोण बना हुआ है कॉस थीटा, कॉस 30 की वैल्यू हंड्रेड तीन बटे दो, या उसे मैं वैल्यू में कहूंगा क्योंकि मैथमेटिक्स में आप पढ़ते होंगे इन चीजों को, साइंस में आप वैल्यू ध्यान रखें, कुछ ही मान काम आते हैं बस। तो कॉस 30 की वैल्यू होती है 0.866, आप डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मल्टीप्लाई करेंगे तो कंप्लीट इस वस्तु द्वारा जो किया गया कार्य आएगा वो W बराबर 8.66 जूल आंसर। ठीक है, तो आपको मैंने जहां कार्य के जो न्यूमेरिकल्स कराए, ये न्यूमेरिकल्स इजी वे में इसी तरह आते हैं, किसी भी तरह आपको केवल फॉर्मूला याद रखना है और उस फॉर्मूले के द्वारा आप इनको आसानी से कर पाते हैं। Then इसी तरह और आपको यदि ऐसे ही सवाल दे दिए जाएं कि कोई भी वस्तु, ये केवल ध्यान रखना कि कभी कोई वस्तु को यदि पृथ्वी की सतह से लंबवत उठाया जाए, लंबवत उठाया जाए और यदि क्षैतिज तल से वो 90 डिग्री कोण बनाती है तो कॉस 90 का मान होता है जीरो, तो किया गया कार्य शून्य माना जाएगा। ठीक है, एक आपको क्वेश्चन ऐसा दे दिया जाए कि किसी वस्तु पर बल लगाया जा रहा है और काफी टाइम से बल लग रहा है, बल चाहे 100 न्यूटन, 1000 न्यूटन, 500 न्यूटन कितना भी है, लेकिन उसका विस्थापन शून्य। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि कोई ट्रक खड़ा हुआ है और वो स्टार्ट नहीं हो रहा और हमें धक्का लगाना है, तो मान लो 20 लोगों ने मिलकर धक्का लगाया, लेकिन धक्के लगाने पर भी ट्रक विराम अवस्था में ही है, उसमें गति नहीं हुई, जबकि बल कितने लगा रहे हैं? 20 लोग लगा रहे हैं, ठीक है, और कम से कम 10 मिनट से बल लगा रहे हैं, लेकिन वो विराम अवस्था में खड़ा हुआ है, उसमें गति नहीं हुई बिल्कुल। तो उन 20 लोगों द्वारा किया गया कार्य शून्य माना जाएगा, चाहे वो थक चुके हैं बल लगाकर, लेकिन वैज्ञानिक दृष्टिकोण से वो कार्य शून्य होगा, क्योंकि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से कार्य तभी माना जाएगा जब बल के साथ विस्थापन हो, और बल के साथ विस्थापन नहीं है, बल तो है, विस्थापन शून्य, तो किया गया कार्य भी शून्य होगा। ठीक है, ऐसा मैंने आपको उदाहरण दिया, ये समझना। ये चैप्टर सात नंबर का है और चैप्टर में आपके दो ही टॉपिक बचे हैं, तीसरा टॉपिक हटा दिया ऊर्जा वाला, कार्य और शक्ति, दो ही टॉपिक पढ़ने हैं, दोनों में से क्वेश्चन आएगा। तो लगभग कार्य के बारे में मैं आपको कंप्लीट समझा चुका हूं कि कार्य की परिभाषा, कार्य का मात्रक, कार्य से संबंधित आंकिक प्रश्न, और भी आपको ऐसे प्रश्न दे दी जाए क्योंकि आपके पास तीन राशि है, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन। इन तीन में से आपको दो राशि कैसे भी दे दी जाए, W equal to F S, W F S, इन तीनों में से दो राशि आपको कैसे भी दे दी जाए, आप उसको मल्टीप्लाई करके उसको आप कर सकते हैं। जैसे F की वैल्यू पूछें आपसे F, तो F के लिए क्या करें आप, W upon S कर लो, ठीक है। आपको S पूछ लिया जाए, S equal to W upon F कर दो, ठीक है, और W दे रखा ही ऊपर। कार्य ज्ञात करना है तो बल गुणा विस्थापन करना है, बल ज्ञात करना है तो कार्य में आपको विस्थापन का भाग देना है, यदि आपको विस्थापन ज्ञात करना है तो कार्य में बल का भाग देना है। तो इन फॉर्मूलों के द्वारा आप किसी भी प्रकार की डिजिट को सॉल्व करके और आप उसको कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करूंगा मैं किसकी, पावर की। पावर मींस शक्ति। जैसे हम कोई बल की परिभाषा नहीं बोल सकते कि बल है क्या, कैसे परिभाषित करें बल को, केवल कैसे पढ़ेंगे, किसी वस्तु को खींचना बल है या किसी वस्तु को धक्का लगाना बल है, बल की कोई और परिभाषा नहीं होती। फिर साइंटिफिक तरीके से हम कहें तो किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके त्वरण के गुणनफल को बल कहते हैं, ठीक है। इसी तरह शक्ति। अब शक्ति का आकलन कैसे किया जाए कि पावर होती क्या है। एक शक्ति होती है, एक विद्युत शक्ति होती है। तो शक्ति की मैं बात करूं, जैसे एक हॉर्स पावर, घोड़े की शक्ति, जैसे ये जो मोटर है, इंजन है, देखते हैं हॉर्स पावर कितना है, तो हॉर्स पावर का आकलन किससे किया, घोड़े की शक्ति को नाप कर। एक घोड़े की शक्ति, शक्ति मानी जाती है 746 वाट। कितनी? 746 वाट। एक मनुष्य की शक्ति मानी गई है 300 वाट। एक मिनिमम कोई भी कार हो तो कार की शक्ति होती है अस्सी हजार वाट, ठीक है। तो इसी तरह आप जैसे C F L L E D जलाते हो, बल्ब जलाते हो, सब में वाट होता है। बल्ब 100 वाट का होता है, एलईडी 7 वाट की या जो भी है, 14 वाट, 21 वाट, 23 वाट। तो ये वाट से क्या पता लगेगा उसकी शक्ति का, कि वो कार्य करने की दर क्या है, ठीक है। तो शक्ति है क्या?
शक्ति को मतलब क्या है? कार्य करने की दर को ही शक्ति कहते हैं। कार्य करने की, संपन्न करने की जो दर है वही शक्ति है। किसी भी वस्तु द्वारा किया गया जो कार्य है और कार्य करने की दर है वही शक्ति है। ठीक है, तो कार्य का आकलन हम, शक्ति का आकलन हम कार्य के द्वारा कर पाते हैं। ठीक है, तो शक्ति के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो आपको डालूंगा। शक्ति का पूरा टॉपिक, शक्ति, शक्ति की परिभाषा और उसका मात्रक, उससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। आज की वीडियो में केवल आपको इतना ही कि कार्य और कार्य से संबंधित आगे प्रश्न कंप्लीट करना। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.